रोहन और ग्लेन के घर एक कुत्ता था जो रोहन और गीता के अलावा सभी पर भौंकता था। एक दिन उनके घर पार्टी के लिए लोग गए। वो कुत्ता सभी पर भौंका। दूसरे दिन रोहन की हत्या हो गई। जब पुलिस ने पड़ोसी से पूछा तो उसने कहा कि उसने सुबह केवल गोली की आवाज सुनी। रोहन की हत्या किसने की? रोहन की हत्या ग्लेन ने की, क्योंकि अगर कोई बाहर से आता तो कुत्ता जरूर भौंकता, और लेकिन पड़ोसी ने कुत्ते की कोई आवाज नहीं सुनी। ऐसी ही पहेलियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें।